गुड इवनिंग स्टूडेंट, आप सभी लोगों का ईएडी परिवार में मैं एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का। तो सभी लोग बच्चे आप एग्जाम 2020 आप लोगों का डेली 9 बजे स्टार्ट होता है। मैंने आपको कई बार बताया कि सर बच्चे क्या होता है कि पैरेलल में क्लास हो रही होती है, ठीक है। तो अभी इस समय पे दो क्लासें पहले चल रही होती है आपकी, जब तक वो समाप्त नहीं हुई तो दूसरी क्लास शुरू नहीं होगी, समझ, क्योंकि वो फिर कोलैप्स हो जाती है। आप लोगों ने देखा होगा, तो इस वजह से मैं क्लास स्टार्ट नहीं कर सकता हूं 9 बजे आपका एक्यूरेट, ठीक है। तो 9 बजे के बाद आप बस मुश्किल से 2-3 मिनट इंतजार करना चाहिए आप लोगों को, ठीक है ना। तो चलिएगा, और साथ ही साथ आपकी जो मॉर्निंग में 9 बजे जो क्लास थी वो क्लास अभी नहीं हो पाएगी, क्योंकि उसमें बहुत कम स्टूडेंट थे, रिस्पॉन्स भी देखा होगा आप लोगों ने, उतना पॉजिटिव नहीं रहा, तो इस वजह से वो क्लास भी नहीं हो पा रही आप लोगों की, ठीक है। तो अभी आपका इसी में हम लोग कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को कवर करते हुए चलेंगे। मंडे से मैं इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ा दूंगा, ठीक है। चलेगा, चलो आप ज्यादा समय मत सोचेगा आप लोग, ठीक है ना। मॉर्निंग में पढ़ा या यहाँ पर आपने नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ा दिया, बात बराबर है आप लोगों की, चलेगा। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने आ चुका है। क्वेश्चन नंबर जो दिया गया स्लाइड नंबर 2 है, तो यहाँ पर क्या कहा गया कि वायुमंडल का एक स्तर जो आंशिक रूप से इलेक्ट्रॉन और सकारात्मक आयनों का बना होता है कहलाता है। तो इसे हम लोग यहाँ पर, तो आप लोगों के साधारण सा क्वेश्चन हो गया आप लोगों के लिए कि इसे आयनोस्फीयर कहते हैं, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है आपका आयनोस्फीयर या आयन मंडल कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दिया गया आपके सामने कि विश्व मृदा दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, वर्ल्ड सॉइल डे के रूप में प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। अगर हमारा एग्जाम 27 अक्टूबर को होना है, ठीक है, तो याद रखेगा सितंबर की सभी इंपॉर्टेंट डेट, अक्टूबर मंथ की सभी इंपॉर्टेंट डेट और नवंबर और दिसंबर, इन चारों महीनों की जो भी महत्वपूर्ण डेट है मैं तो आप लोगों को कराऊंगा ही, लेकिन आप भी अपने एंड से जरूर तैयार करिएगा, समझ रहे हो, क्योंकि ये डेट है आपकी जरूर पूछी जाएगी। और 2020 की कुछ महत्वपूर्ण डेट होगी जो मैं करा रहा हूं तो आप लोगों को, तो वो भी एग्जाम में पूछी जाती है आपकी, ठीक है। Just one minute, just one minute, सभी लोग बच्चे, चलो मैं क्वेश्चन लगा देता हूं, आप लोग तब तक क्वेश्चन पढ़िएगा, क्वेश्चन क्या रहा आपका, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आपका क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा कि भगत सिंह की जयंती के उपलक्ष्य पर किस वर्ष डाक टिकट जारी किया गया था। ऐसा क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए तो आपका आंसर क्या बनेगा कि भारत भगत, समझो भारत में भगत सिंह की जयंती पर के उपलक्ष्य पर किस वर्ष बच्चे आपका डाक टिकट जारी किया गया था, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन पूछा गया तो आपका आंसर क्या आएगा, तो यहां पर बच्चे आपने आंसर दिया सर क्या आएगा 1967। अभी पढ़ा था हमने ना, हमने क्या पढ़ा था कि 28 सितंबर को भगत सिंह की क्या मनाई गई, तो यहाँ पर जयंती मनाई गई। तो याद रखिएगा लगभग आपका कब, 1967 में यह डाक टिकट जारी किया गया था। चलेगा, अगला क्वेश्चन दिया गया खगजन जेंदा, समझो खग बजा चेंदा जोंग नेशनल पार्क भारत के कंचनजंगा बायोस्फीयर के रूप में भी जाना जाता है, तो ये कहां पर स्थित है? देखिएगा कभी कभार क्या पूछेगा आपका खगजन सेंदा नेशनल पार्क अगर कंचनजंगा न दिया होता तब हम आंसर क्या देते, ठीक है, तब भी हम आंसर वही देते जो अभी दे रहे हैं हम लोग, क्या दे रहे हैं, सिक्किम, बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका। समझ लो जिन बच्चों ने यहां पर सी आंसर दिया उनका बिल्कुल सही आंसर होगा, सी यहां पर राइट आंसर है इस क्वेश्चन का। खगजन जेंदा करके आपका क्या आता है, नेशनल पार्क, जिसे हम लोग कंचनजंगा बायोस्फीयर के रूप में भी जानते हैं। चलिएगा आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, चलिए समझो, मानव आंख का कौन सा हिस्सा मृत डोनर से जीवित व्यक्ति को प्रत्यारोपित किया जाता है, यानी किसे क्या किया जाता है, ट्रांसप्लांट की बात की गई। ह्यूमन आईज इस बच्चा आपका ट्रांसप्लांट जो किया जाता है, ठीक है ना। Which part of the human eyes आपका is the transplant from the आपका डेड डोनर टू बच्चे आपका किसके लिए, तो लिविंग पर्सन के लिए, ठीक है। तो जीवित व्यक्ति के लिए जो डॉन क्या आपका क्या किया जाता है, प्रत्यारोपित किया जाता है, वो कौन सा पार्ट होता है, इन दो ऑप्शन ए और बी में से एक होगा। तो आपने क्या बताया सर, क्या होगा, बिल्कुल कॉर्निया होगा। चलेगा आगे बढ़ेंगे हम लोग। अभी भारत ने ऊर्जा क्षेत्र में डेनमार्क से क्या करा आपका समझौता किया है, तो हमें एग्जामिनर पूछ लेगा कि डेनमार्क की राजधानी क्या है। मैंने आपसे क्या पूछा कि भारत ने अभी ऊर्जा क्षेत्र में, कौन से क्षेत्र में, ऊर्जा क्षेत्र में किसके साथ, आपने बताया सर डेनमार्क के साथ एक समझौता किया। तो याद रखिएगा डेनमार्क की कैपिटल क्या बताई आपने, बताई सर डेनमार्क की कैपिटल क्या है, कोपनहेगन है। मैंने आपको बताया था कि विश्व का सबसे बड़ा आइलैंड, आपने देखा होगा ना, कुछ इस तरह से हमें आइलैंड दिखता है कि आपका विश्व का सबसे बड़ा आइलैंड, जिस आइलैंड का नाम क्या आपका, समझो कौन सा, ग्रीनलैंड। याद रखेगा जिसका नाम क्या होगा आपका, ग्रीनलैंड, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि ग्रीनलैंड को नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट से कौन सी स्टेट अलग करती है, जो आप समझो ग्रीनलैंड को नॉर्थ अमेरिका महाद्वीप से कौन सी स्टेट, कौन सी जल संधि अलग करती है, जो आपका किसे, बैफिन की खाड़ी को लेब्राडोर की खाड़ी से, यानी कि गल्फ ऑफ बैफिन को लेब्राडोर सी से जोड़ती है, और अलग किसे कर रही है, नॉर्थ अमेरिका, उत्तरी अमेरिका से ग्रीनलैंड को अलग कर रही। तो इस स्टेट का नाम भी बताएगा, याद दिला रहा हूं आप लोगों को, ठीक है। क्यों कहा मैंने आपको ग्रीनलैंड के बारे में, क्योंकि इस पर अधिकार किसका है, डेनमार्क का ही अधिकार है। जब यूएस प्रेसिडेंट के द्वारा कहा गया कि ग्रीनलैंड को हम लोग खरीदना चाहते हैं, समझ रहे हो, तो याद रखना, अभी रिसेंटली चर्चा में भी था कुछ समय पहले, तो आप लोग जरूर बताएंगे मुझे ये बैफिन की खाड़ी हो गई और ये लेब्राडोर सी हो गया। अब आप कहोगे सर आपने पढ़ाया नहीं, सारी चीजें पढ़ाई हुई है, इतना कंटेंट आपको दिया हुआ है कि आप लोग बच्चे समझ इतना भी याद करोगे काफी हो जाएगा, पिछले काफी समय से चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दिया गया कि हिल स्टेशन थंडरबोल्ट का स्थान किसे कहा जाता है? थंडरबोल्ट का समझ यहाँ पर क्या दिया गया, थंडरबोल्ट का स्थान किसे कहा जाता है या थंडरबोल्ट स्थान है आपका गंगटोक, शिलोंग, आइजोल या दार्जिलिंग, किसे कहा जाता है? थंडरबोल्ट आपको याद होगा कि फिलीपींस जो आपका फिलिप फिलिस्तीनी बच्चे जो क्या थे आपके आ, है, समझ हाईजैकर थे, उनके द्वारा इजराइल का एक जहाज क्या करा गया था, हाईजैक करके अफ्रीकन कंट्री के अंदर ले गए थे, नाम कौन सा, केनिया वहां पर, ठीक है। तो वहां पर एक ऑपरेशन चलाया गया था, किसके द्वारा, इजराइल के द्वारा, ऑपरेशन थंडरबोल्ट वो भी है। दूसरा उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम को खोलोगे तो वहां पर आपको थंडरबर्ड दिखेगा। थंडरबर्ड क्या होता है, वो आपका इनबिल्ट ईमेल जो अब ईमेल वो एप्लीकेशन होता है आपका, ठीक है, जो क्या करेगा आपको ईमेल के लिए एक प्लेटफॉर्म देता है, कहां पर, उबंटू ऑफिस के अंदर। एक थंडरबर्ड आपने वहां पे सुना और एक थंडरबर्ड आपने इंडिया में दार्जिलिंग को कहा जाता है, किसे कहा जाता है, दार्जिलिंग। और दार्जिलिंग हमारे वेस्ट बंगाल स्टेट के अंदर है, ठीक है ना। थंडरबर्ड के बारे में तीन क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया। एक आपका थंडरबोल्ट जो स्थान हो गया हमारे दार्जिलिंग में हो गया, थंडरबर्ड आपका ऑपरेशन चलाया गया था इजराइल के द्वारा, समझ लो। और थंडरबर्ड आपका इनबिल्ट ईमेल होता है किसमें, उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। राष्ट्रीय रेल संग्रहालय निम्नलिखित में से कौन से शहर में स्थित है? आपने कहा सर 2019 के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन रखिएगा, ये रहा क्वेश्चन आपके सामने। राष्ट्रीय रेल संग्रहालय का इनॉग्रेशन किया गया था आपका कब, 2019 में। तो ये भारत के कौन से शहर में स्थित है? आपने बताया कौन से शहर में, बिल्कुल सही आंसर जिन बच्चों ने नई दिल्ली आंसर दिया। अब देखिएगा रेलवे से जुड़े हुए क्वेश्चंस। पहला संग्रहालय, दूसरा यूनिवर्सिटी, तो यूनिवर्सिटी कहां पर आपका, यूनिवर्सिटी कहां पे, बड़ौदा में हो गया, समझ लो। उसके बाद ई वेस्ट प्लांट कहां पे लगाया गया, तो ये भुवनेश्वर में लगाया गया, समझ लो ये कहां पे लगाया गया आपका, भुवनेश्वर के अंदर। और एक और रेलवे के द्वारा वेस्ट बंगाल के आसनसोल में क्या चलाया गया था आपका, समझो ऑन व्हील आपका रेस्टोरेंट चलाया गया था जो वेस्ट बंगाल के आसनसोल में। तो रेलवे से जुड़ा हुआ नई दिल्ली के अंदर संग्रहालय हो गया, यूनिवर्सिटी कहां पर हो गया आपका, तो बड़ोदरा के अंदर होगी। और उसके बाद आपका क्या बताया मैंने, ई वेस्ट जो प्लांट लगाया गया रेलवे के द्वारा ओडिशा भुवनेश्वर में। और ऑन बच्चा आपका क्या है, समझो ये आपका क्या लगा रेस्टोरेंट, ऑन व्हील रेस्टोरेंट जो खोला गया रेलवे के द्वारा कहां पर, आसनसोल यानी कि वेस्ट बंगाल के अंदर। इतनी चीजें याद रखेगा। उसके बाद भारतीय रेलवे में पहले चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में, ये पद पहले नहीं था, अभी रिसेंटली ये पद आता आपका कौन सा, मुख्य जो आपका अधिकारी होता है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में जो चुने गए उनका नाम क्या है? विनोद कुमार यादव। समझ लो वीके यादव, समझो आपके वीके यादव क्या बने आपके, तो सीईओ के रूप में जो पहले यहां पर चेयरमैन भी थे, ठीक है। चले नेक्स्ट बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 10 दिया गया कि व्यायाम के दौरान पसीना मानव शरीर में निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया के संचालन को इंगित करता है। यहां पर क्या दिया गया, sweating during the exercise indicate the operation of the which of following process in the human body. देखिएगा दोनों लैंग्वेज में इस क्वेश्चन को पढ़ने में समय ज्यादा लगता है, इसलिए मैं आपको साधारण भाषा में इंग्लिश मीडियम के बच्चे ज्यादा है अपने पास, तो सॉरी हिंदी वाले बच्चे, ठीक है, तो इसलिए मैं क्वेश्चन को एक ही भाषा में पढ़ रहा हूं जिससे कि आप लोग ज्यादा कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो हिंदी भाषा में पढ़ना आसान हो जाता है। तो याद रखिएगा इसे क्या कहा जाता है आपका, होम्योस्टैटिक्स कहा जाता है, समझो होम्योस्टैसिस कहा जाता है इस प्रक्रिया को, इस प्रोसेस को, ठीक। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 कहता है कि बाणभट्ट एक महान विद्वान थे जो किसके दरबार में रहते थे या इनमें से किसके शासनकाल के दौरान थे। समझ लो अशोक, हर्ष, कनिष्क या चंद्रगुप्त द्वितीय। अब एक शिकायत और भी आपकी, सर ऑप्शन मत पढ़िएगा, चलो ऑप्शन नहीं पढ़ूंगा। बाणभट्ट एक महान विद्वान थे, ये किसके शासनकाल के दौरान रहा करते थे, ठीक है, यानी किसके दरबारी कवि भी थे यहाँ पर। तो आपका आंसर क्या आएगा, बाणभट्ट के द्वारा क्या लिखी गई थी कादम्बरी, किसने लिखी थी, बाणभट्ट ने लिखी थी। सभी को याद है ना, समझ लो। तो किसके दरबार में रहते थे, बिल्कुल सही आंसर। जिन बच्चों ने यहाँ पर हर्षवर्धन दिया, हर्ष दिया आपका, तो राइट आंसर आएगा। चलेगा आगे दिया गया कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र में पहली बार तिरंगा ध्वज फहराया गया था। अब देखिएगा इसका आंसर कैसा आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सभी लोग आंसर देते हुए चलिएगा और रेगुलर क्लास को शेयर भी करते रहेगा, ठीक है। जिन बच्चों ने अभी तक ईपीएल में रजिस्टर नहीं करा, फर्स्ट फेज में अगर आपका ईपीएल में रह गया था तो सेकंड फेज में ईपीएल में आप लोग रजिस्टर करिएगा, ठीक है। अभी समझ लो आपका सेकंड फेज में भी आपको मौका मिलेगा। पहले आप लोग ऐप को डाउनलोड कीजिएगा और सबसे बढ़िया आईपीएल को छोड़कर ईपीएल में समय दीजिएगा, आपको रीजनिंग मिलेगा, आपको नॉन टेक मिलेगा, आपको अपने सब्जेक्ट से संबंधित टेक्निकल मिलेगा, यानी कि जो उत्सव, यानी इससे उत्सव का एक समझ लो, इसे एक आप किस रूप में लो बच्चा, आपका उत्सव के तौर पर लो। ये आपका जो ईपीएल के अंदर आपको दिया जा रहा, समझो जो पेपर कराए जा रहे हैं, इसे उत्सव के तौर पर लीजिएगा, ठीक है। चलिएगा तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा पहली बार तिरंगा फहराया गया था 1929 में लाहौर अधिवेशन में। देखिएगा इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रत्येक वर्ष सम्मेलन होता है, कब से, अठारह से जब इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 में होती है, तब से प्रत्येक वर्ष सम्मेलन होता है, ठीक है। अब ये जो 29 का था तो इसमें विशेष क्या था, पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग की गई, पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग की गई कि हमें अपना क्या होना चाहिए, हमारा संविधान हो और हमें आजादी चाहिए। पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग की गई और पहली बार तिरंगा भी फहराया गया और इसी के आधार पर 1930 में गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया गया। कब? 26 जनवरी 1930 को पहली बार, इसी अधिवेशन के बाद, समझ रहे हो। और यह अधिवेशन लगभग नवंबर दिसंबर के समय पर हुआ करते थे। चलेगा, अध्यक्षता, अध्यक्षता जे एल नेहरू ने की थी, इसकी अध्यक्षता जे एल नेहरू ने की थी। चलेगा, आगे बढ़ा गया कि दक्षिण कोरिया की मुद्रा क्या है। यहां पर क्या पूछा गया कि दक्षिण कोरियाई मुद्रा क्या है। चलिएगा आंसर दीजिएगा, आसान क्वेश्चन है लेकिन हमें पता होना चाहिए दक्षिण कोरिया की कैपिटल क्या है, सियोल है। सबको पता है ना, इसकी कैपिटल क्या है बच्चा आपका, सियोल है, ठीक। दो हजार उन्नीस और अठारह में बात करते हैं हम लोग, 2018 में यहां पर क्या हुआ था आपका, याद होगा आप लोगों को, 2018 में विंटर खेलों का आयोजन, बिल्कुल जिस बच्चे ने विंटर गेम्स जो आपके हुए थे, शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन यहीं पर हुआ था प्योंगचांग में, समझ लो कहां पर, दक्षिण कोरिया के अंदर। और 2018 में ही सियोल शांति पुरस्कार जो अब तक एकमात्र भारतीय को मिला है वो भारतीय वर्तमान प्रधानमंत्री मन सॉरी बच्चा किसे मिला आपका, नरेंद्र मोदी जी को, ठीक है ना। तो वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी जी को मिला, ठीक है। तो इतनी चीजें बताई मैंने आपको। 2018 में शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन, शीतकालीन समझ रहे हो, जो आपका जिसे हम लोग विंटर ओलंपिक कहते हैं, जो 2022 में कहां पर होना आपका, चाइना के अंदर होना, ठीक है। विंटर ओलंपिक की बात करी तो चलिएगा विंटर ओलंपिक, विंटर ओलंपिक की शुरुआत 1924 में पहली बार हुई थी और ये भी प्रत्येक चार साल बाद होते हैं। तो 18 में आपको बताया मैंने कोरिया के अंदर और 22 में कहां पर होंगे, चाइना में होंगे। हो गया क्लियर? जितनी चीजें आपकी बन सकती मैं सारी चीजें रिपीट करा रहा हूं आपको, ठीक है। चलेगा, नेक्स्ट दिया गया कि महमूद गजनवी, समझ रहे हो, महमूद गजनवी का भारत पर अंतिम आक्रमण किसके विरुद्ध था? महमूद गजनवी के द्वारा जो भारत पर अंतिम आक्रमण किया गया था वो किसके विरुद्ध था? तो ये था आपका जाटों के विरुद्ध, समझो जाटों के विरुद्ध था, याद रखना महमूद गजनवी का लास्ट अटैक। ये क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में आपके एसएससी के अंदर पूछा गया है, एसएससी के अलग-अलग एग्जामों में पूछा गया। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। रेगुलर क्लास में बने रहेगा सभी स्टूडेंट, रेगुलर क्लास में बने रहेगा। इंडियन नेपोलियन शीर्षक से जुड़ा हुआ है, यानी कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? यहां पर स्मिथ के द्वारा भारत का नेपोलियन कहा गया। किसे कहा गया? तो मैंने आपको बताया था कि जो हमारा प्रयाग स्तंभ लेख है, कौन सा? प्रयाग स्तंभ लेख, जो किसके द्वारा लिखा गया? हरिसेन के द्वारा लिखा गया। किसके द्वारा देखे गया? प्रयाग प्रशस्ति लिखी गई। किसके द्वारा? हरिसेन के द्वारा लिखी गई, समझ लो। और इसमें क्या कहा गया कि यानी कि यहां पर समुद्रगुप्त की तुलना किससे की गई? भारतीय नेपोलियन से की गई। किससे की गई? भारतीय नेपोलियन से की गई। इतनी चीजें याद रखिएगा। प्रयाग प्रशस्ति के बारे में आप लोगों को कई बार बता चुका हूं, ठीक है ना। चलेगा, आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। क्वेश्चन नंबर 16 दिया गया आपका कि मुगल काल में, समझ लो कौन से मुगल बादशाह के टाइम पर जो पेंटिंग थी, यानी कि किसके शासन काल के दौरान मुगल चित्रकला अपने चरम बिंदु पर थी, यानी इसे क्या कहा जाता है? यानी कि चित्रकारी का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। उसके कार्यकाल को चित्रकारी का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। तो वो व्यक्ति कौन होगा, यानी वो कौन सा होगा बच्चा आपका शासक? तो हमने बताया सर कौन? जहांगीर के समय पर। जहांगीर के समय पर जो समय काल है उसे चित्रकारी का क्या कहा जाता था? स्वर्णिम युग कहा जाता था। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। एक्यूवरीन जो कि निम्नलिखित में से भारत और किस कंट्री के साथ ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है? तो आपने बताया सर किसके साथ? तो याद रखना मालदीव। अब मालदीव से जुड़े हुए क्या क्या क्वेश्चन एग्जामिनर पूछने वाला हमें। पहला, मालदीव आपका सीडब्ल्यूजी, समझ लो कॉमनवेल्थ गेम से दो साल बाद इसने क्या करा, राष्ट्रमंडल को ज्वाइन करा। ये तो आपको पता है कि मालदीव के द्वारा दो साल बाद ज्वाइन किया गया। तो अब कितने हो गए सीडब्ल्यूजी में? तो आपके चौवन देश हो गए, पहले तिरपन थे, मालदीव ने जोड़ा, ठीक है। भारत सरकार के द्वारा या भारतीय नौसेना के द्वारा कोविड नाइनटीन के दौरान चिकित्सा व्यवस्था से लेकर आपका अन्य जो भी बच्चा समझ लो तो अन्य सहायता जो चलाई गई उसके लिए मालदीव के लिए क्या चलाया गया, एक आपका नेवल ऑपरेशन भी चलाया गया, समझो उसे क्या नाम दिया गया। इस क्वेश्चन का आंसर चाहिए मुझे कमेंट्स बॉक्स में। क्या कहा गया आपको कि मालदीव के अंदर भारतीय जो चिकित्सा सहायता के लिए नेवी के द्वारा कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था, जैसे विदेशी तटों पर फंसे हुए जो भारतीय थे उनके लिए क्या चलाया गया था, ऑपरेशन समुद्र सेतु। तो ये आपका कौन सा चलाया गया था, कहां पर, मालदीव के अंदर, समझ लो। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर बना आपका 18, हरे फल को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? यहां पर क्या दिया गया, आर्टिफिशियल तौर पर हम लोग जो ग्रीन फ्रूट होते हैं बच्चा, उन्हें पकाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग करते हैं। एक तो आप लोग क्या करते हैं, कार्बेट का प्रयोग भी करते हैं, समझ लो। उसमें पानी मिलाने पर क्या हो जाएगा, कार्बेट जलेगा, तो क्या करेगा आपका, वो एसिटिलीन गैस को रिलीज करता है। लेकिन यहां पर क्या पूछा गया, कृत्रिम रूप से फल को पकाने के लिए हम लोग कौन सी गैस का प्रयोग करते हैं, तो ये आएगा आपका एथिलीन। यह क्या आएगा आपका, एथिलीन, समझो आपका। बिल्कुल यहां पर बहुत बढ़िया, स्पोर्ट्स स्टेडियम भी बना रहा है, बहुत बढ़िया आपका। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या बन रहा है हमारा, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 19 दिया गया आपके सामने, आचार्य विनोबा भावे। समझो गांधी जी के द्वारा 1940 में सत्याग्रह, व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया जाता है, और पहले सत्याग्रही कौन थे, आचार्य विनोबा भावे। तो यहां पर पूछा गया कि आचार्य विनोबा भावे के द्वारा 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह कहां से शुरू किया गया था। यह क्वेश्चन आपका कई बार एग्जाम में पूछा गया। जितने भी स्टूडेंट यहां पर लाइव हैं सभी लोग वीडियो को लाइक करते रहेगा। क्वेश्चन पूछा गया आचार्य विनोबा भावे 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह उन्होंने शुरू किया था, कहां से किया गया? तो ये किया गया था अपना कहां से, पवनार इन महाराष्ट्र। समझ लो महाराष्ट्र के पवनार से किया गया। याद रखेगा गांधी जी के द्वारा 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह चलाया गया था, उसमें पहले सत्याग्रही विनोबा भावे थे, दूसरे थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। समझ लो। तो इसी आधार पर जो सत्याग्रह शुरू किया गया किसके द्वारा, विनोबा भावे जी के द्वारा। कहां से, तो महाराष्ट्र के पवनार से। ठीक है, विनोबा भावे जी से दूसरा क्वेश्चन देखेगा, इन्होंने भूदान आंदोलन भी चलाया, ये भी याद रखना। और इन इन्हीं को पहला आपका पहला रेमन मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले भारतीय भी कौन है, विनोबा भावे। तो मैंने आपको बताया था ना कि 1957 में इन्हें 58 में मिला था, 57 में। चलिए आप समझो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या बन रहा है हमारा, क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 पूछा गया आपके सामने कि ब्रिटिश संसद में 57 सही आपका लगभग यहां पर क्वेश्चन क्या पूछा गया कि ब्रिटिश संसद में चुने जाने वाले पहले भारतीय का नाम क्या है। तो ये क्या होगा आपका, दादा भाई नारोजी। बिल्कुल सही आंसर, दादा भाई नारोजी। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 21 पे आ चुके हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 21 आपकी स्क्रीन के सामने आ गया। यहां पर क्या दिया गया आपका, gas used to manufacturing vegetable oil from the बच्चा आपका किससे, वेजिटेबल, यानी कि वनस्पति घी के निर्माण के समय कौन सा गैस का प्रयोग किया जाता है, कौन सी गैस प्रयोग में लाई जाती है, तो वो होती है हमारी कौन सी, हाइड्रोजन। बिल्कुल सही आंसर हाइड्रोजन, बिल्कुल सही आंसर आएगा।
नेक्स्ट बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने आ गया। भारत सरकार अधिनियम 1919 को नाम से भी जाना जाता है। समझ लो 1919 को किस नाम से जानते हैं हम लोग? तो इसे हम लोग जानते हैं किस नाम से? माउंटेग्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म रिफॉर्म के नाम से, माउंटेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जानते हैं। बिल्कुल सभी लोग आंसर देते रहेगा क्लास में, एंड तक बना रहना आप लोगों को, समझो अंत तक क्लास में बना रहना है। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया कि सामान्य नेत्र में, समझो सामान्य नेत्र की रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है। क्या दिया गया कि जो इमेज बनती है बच्चा आपका, समझो जो भी ऑब्जेक्ट की इमेज बनती है हमारे रेटिना पे, वो नॉर्मल आईज में कैसा होता है? कैसा होता है आपका? आभासी और सीधा, वास्तविक और सीधा, वास्तविक और उल्टा, या आभासी या उल्टा। क्या दिया गया आपका? इस क्वेश्चन का सही आंसर बनेगा आपका, तो याद रखना वास्तविक और उल्टा। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। तारों और आकाश गंगाओं के द्रव्यमान आमतौर पर किस के संदर्भ में व्यक्त किए जाते हैं? समझो तारों आकाश गंगाओं के द्रव्यमान आमतौर पर किस संदर्भ में व्यक्त किए जाते हैं? तो ये व्यक्त किए जाते हैं आपका किसमें? सोलर मास के तौर पर। समझो किसमें किए जाते हैं बच्चा आपका? तो सोलर मास में व्यक्त किए जाते हैं, ठीक है ना। चलेगा, नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये बना आपकी स्क्रीन के सामने, ये इंग्लिश में नहीं है बच्चा आपका, ये सिर्फ हिंदी हिंदी में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा नागरिकों की समस्या निवारण के लिए एक बहुउद्देशीय ई गवर्नेंस प्लेटफॉर्म शुरू किया गया था। इस प्लेटफॉर्म को क्या नाम दिया गया? 2019 में नागरिकों की सुरक्षा के लिए एक प्लेटफॉर्म शुरू किया गया था, उस प्लेटफॉर्म को क्या नाम दिया गया? तो उसका नाम क्या था आपका? प्रगति नाम दिया गया था। बिल्कुल सही आंसर जिन बच्चों ने प्रगति आंसर दिया, ठीक है ना। सॉरी बच्चा आपका यहां पर क्या नाम दिया गया था आपका? सॉरी प्रगति नहीं आएगा, उन्नति आएगा। सॉरी बच्चा आपका प्रगति नहीं आएगा, उन्नति आएगा इसमें, ठीक है। प्रगति दूसरा आपका उन्नति, याद रखना जो ई गवर्नेंस प्लेटफॉर्म शुरू किया गया था उसे नाम दिया गया था आपका उन्नति नाम दिया गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कहता है? जब दूध को जोर से मथा जाता है, मथ लिया जाता है, तो उससे क्रीम किस कारण अलग हो जाती है? समझो आपका, तो इसका राइट आंसर क्या बनेगा हमारा? सेंट्रीफ्यूगल आपका फोर्स के कारण, अभिकेंद्रीय बल के कारण। यहां पर क्या दिया गया? अभिकेंद्रीय बल के कारण ऐसा होता है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन से आपका कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दिया गया आपका 27।
मलेरिया रोधी दवा में प्रयुक्त यौगिक है। यहां पर दिया गया आपका the component use to anti malaria drugs, जिसे अभी कोरोना वायरस के लिए भी काफी चर्चा में रहा था आपका, समझो क्लोरोक्विनोन, बिल्कुल सही आंसर क्लोरोक्विनोन, ठीक है ना, मलेरिया एंटी मलेरिया ड्रग्स के लिए। तो यहां पर किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, तो क्लोरो, क्लोरोक्विनोन की बात करेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आपका आ चुका है क्वेश्चन नंबर आपका 28। क्वेश्चन नंबर 28 क्या कहता है, जब कोई वस्तु गुरुत्वाकर्षण के तहत बच्चा स्वतंत्र रूप से गिरती है तो गुरुत्वाकर्षण के द्वारा किया गया कार्य होता है। क्या दिया गया आपका, तो याद रखना बॉडी क्या दिया, फॉल आपका फ्री अंडर ग्रेविटी, ग्रेविटी क्षेत्र में यानी कि गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र में, ठीक है। Work done by the gravity is the क्या होगा, मैं तो यही कहूंगा इन्फिनिटिव होगा, यानी कि अनंत होगा। उसे यहां पर समझ लो, जो गुरुत्वाकर्षण के द्वारा किया गया कार्य क्या होगा, ये होगा आपका अनंत होगा। चलिए नेक्स्ट चलेंगे क्वेश्चन नंबर 29 की ओर। क्वेश्चन नंबर 29 यहां दिया गया, यदि किसी वस्तु का वेग दुगना कर दिया जाए, समझ लो तो याद रखिएगा, तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी। तो याद रखना हमेशा, यदि अगर वेलोसिटी को डबल किया जाए तो वो तो आपका क्या होगा, या तो स्क्वायर में आपका किसमें आएगा, फोर टाइम आया था, समझ लो वो मल्टीपल हो जाएगा आपका, फोर टाइम में मल्टीपल हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर बिकम टू फोर टाइम, चार गुना अधिक हो जाता है। यदि किसी का वेग दुगना कर दिया जाएगा तो यदि उसमें क्या होगा आपका, वो उसका चार गुना अधिक हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा अधिक उसका, तो गतिज ऊर्जा चार गुना अधिक हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आपका क्या बन रहा है, क्वेश्चन नंबर देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्नलिखित शासकों में से किसके सिक्कों में, यहां पर क्या दिया गया, किसने अपने सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति को अंकित की थी, उसका नाम बच्चा आपका समझ लो किस पर, नागर चरित पर अंकित किया गया था। देखिएगा यहां पर दिया गया कि सिंपल सा क्वेश्चन याद रखना कि किसके जो सिक्के जारी किए गए थे उसमें देवी लक्ष्मी की आकृति अंकित की गई थी, तो वो शासक कौन था। गजनी का आंसर दिया गया, पर गौरी दिया गया, मोहम्मद बिन तुगलक दिया गया या इल्तुतमिश। क्या पूछ रहा है कि वो शासक बताना हमें जिसने जो सिक्के जारी करे थे तो उस सिक्कों में क्या मिलता है, तो वहां पर देवी लक्ष्मी की आकृति मिलती है, ठीक है। तो वो शासक था कौन, बिल्कुल जिन बच्चों ने यहां पर आंसर दिया मोहम्मद गौरी, बिल्कुल सही आंसर आएगा। ये ऐसे क्वेश्चंस है, हम लोग चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, ये हमें हमेशा याद होना चाहिए।
समझो, ये हमेशा से याद होने चाहिए और मैं आपको याद कराता हूं, कुछ चीजें ऐसी होती है जो हमें आनी ही चाहिए कंपटीशन एग्जाम में, जैसे कोई पूछे बिल्कुल गौरी याद। समझो, आपको पूछा जाएगा कि देवी लक्ष्मी की आकृति किसके सिक्कों पर अंकित है, बस आपको मोहम्मद गौरी का नाम याद होना चाहिए, ठीक है। और बहुत सारे बच्चे ऐसे जिन्हें याद भी है, बहुत कुछ चीजें और भी याद है उन्हें। चलेगा, नेक्स्ट चलेंगे हम लोग। यहां पर दिया गया कि इनमें से कौन सा रोग जो स्किन से जुड़ा हुआ है। यहां पर क्या पूछा गया, तो स्किन से जुड़ा हुआ, skin disease, which of the following is a skin disease, इनमें से कौन सा त्वचा रोग है। तो मैं बात करूंगा आपका पेलाग्रा। पेलाग्रा बच्चे क्या होता है, विटामिन बी फाइव की कमी से पेलाग्रा रोग होता है। स्किन में क्या हो जाती है, ड्राइनेस आ जाती है, यानी कि स्किन क्या हो जाती है बच्चा, सूखी पड़ जाती है, ठीक है। तो पेलाग्रा डिजीज और दरारें आनी शुरू हो जाती है। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दिया गया यहां पर, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब आप कहोगे सर ये कहानी अभी आपका ना तो करंट का है, लेकिन gs तो बन गया हमारा। ये कहानी आपकी 2005 की, समझ लो, तब आप लोग सातवीं आठवीं में पढ़ते होंगे, है ना, ऐसा ही कुछ होगा। तो स्कूल जाना तो शुरू कर ही दिया होगा तब तक आप लोगों ने। तो first countries the impose carbon tax, carbon tax लगाने वाला भारत विश्व का पहले कंट्री कौन सी है? ऑस्ट्रेलिया, आइसलैंड, यूएसए या न्यूजीलैंड। 2005 में पहली बार कार्बन टैक्स लगाया था। 2019 में मुझे याद है कि साउथ अफ्रीका ने भी लगभग आपका कितना, लगभग बच्चा आपका एक परसेंट के आसपास टैक्स लगाया था, कार्बन टैक्स लगाया था साउथ अफ्रीका ने भी, ठीक है। लेकिन अब सबसे पहले ऐसा काम करने वाली कंट्री कौन सी है, देखते हैं सभी लोग आंसर यूएसए यूएसए दिया हुआ है। एक बार नेट पे सर्च करिएगा, जरूर सर्च करिएगा, ठीक है। मैंने तो वैसे आपको बताया नहीं, लेकिन मैंने जो आंसर पढ़ा हुआ है और जो आपके एग्जाम में पूछा गया वो आपका आंसर क्या देता है, न्यूजीलैंड। आप जरूर सर्च कीजिएगा, जिन बच्चों ने, आप कॉपी पेस्ट नहीं करना है, दो तीन बच्चों का आंसर डी आए हैं, बाकी आपका 2005 में, बिल्कुल 2005 में लगाया गया था, ठीक है। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दिया गया आपका तैतीसवां। क्वेश्चन नंबर 33 क्या कहता है, इसका आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 33 कहता है हमसे कि जब कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी से गुजारा जाता है, समझ लो, तो क्या बनेगा? क्या दिया गया आपका, कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी से, समझ लो, गुजारा जाए तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की बात करेंगे हम लोग, ठीक है। यहां पर तो याद रखना उसमें क्या होगा, क्या बनेगा बच्चे आपका, तो याद रखना क्या बनेगा, कैल्शियम कार्बोनेट बनेगा। क्या बनेगा, कैल्शियम कार्बोनेट। जो रिजल्ट मिलेगा हमें क्या मिलेगा, कैल्शियम कार्बोनेट, समझ लो, राइट आंसर बन जाएगा आपका। नेक्स्ट बनेंगे CaCO3, चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 34, दिल्ली की प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? दिल्ली की प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण, आगरा नहीं पूछा, क्या पूछा गया? दिल्ली की। तो दिल्ली की जामा मस्जिद किसने बनाई थी? ऑप्शन चार दिए गए, नहीं पढ़ रहा हूं, आप लोगों को डाउट होता है इसलिए कोई ऑप्शन नहीं पढ़ रहा हूं, चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए, ठीक है। थोड़ा जल्दी ज्यादा होता है इसलिए आप लोगों को ऑप्शन सोचने का समय दिया गया कि जामा मस्जिद जो दिल्ली के अंदर है ये कौन से शासक के द्वारा बनाई गई थी? तो आपने बताया, क्या बताया अपना आंसर? आंसर देते रहेंगे आप लोग। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बनेगा हमारा? बिल्कुल शाहजहां के द्वारा बनाई गई थी। औरंगजेब ने कहां बनाई दिल्ली की? दिल्ली की जामा मस्जिद किसने बनाई थी? शाहजहां के द्वारा बनाई गई थी, बिल्कुल सही आंसर। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे। यहां पर दिया गया कि एक जीन एक जो आपका एंजाइम का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? क्या दिया गया था? वन जीन बच्चा वन एंजाइम जो थ्योरी दी गई थी ये किसके द्वारा दी गई थी? तो ये दी गई थी आपका किसके द्वारा? तो विडल और टाइटन के द्वारा दिया गया था। समझ लो, विडल और टाइटन के द्वारा दिया गया था एक जीन एक सिद्धांत, समझ लो एक जीन एक एंजाइम की। और जो मैंने आपको सेल थ्योरी बोला था वो स्लाइडन एंड स्वान का नाम आता है, सेल थ्योरी यानी कि कोशिका सिद्धांत, ठीक है ना। और जो आपका डीएनए और जो आपका समझ लो डीएनए जो आपका क्या होता है double helix model, DNA double helix model में वॉटसन और क्रिक का नाम आएगा। ये तीनों क्वेश्चन आपके पूछते हैं, एक cell theory Schleiden and Schwann, DNA double helix model, वहां पर किसका नाम आएगा? वॉटसन एंड क्रिक का नाम आएगा। और यहां पर एक जीन एक सिद्धांत का विडल और किसके द्वारा? टाइटल के द्वारा दिया गया था, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर छत्तीसवां आपके सामने आ गया। भारतीय अर्थव्यवस्था को सबसे उचित रूप में किस किससे वर्णित किया जाता है? यानी कि भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी है? समझो आपके पास दिया गया कैपिटलाइज दिया गया आपका, सोशलिस्ट दिया गया, मिक्स्ड दिया गया, बोथ ए एंड बी दोनों। आपसे क्या पूछा गया कि भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी है। अगर आप कहते हो कि सर मिक्स्ड है तो क्यों है, अगला सवाल आने वाला है, समझ लो। अगर मिक्स्ड है तो क्यों है, अगला सवाल आपसे मिलने वाला है। चलेगा, आपने कहा सर मिक्स्ड है, मैंने बताया हाँ भाई मिक्स है आपका। अब आपको अगला क्वेश्चन इसके बाद मिलेगा, क्या दिया गया आएगा अभी क्वेश्चन मिक्स्ड क्यों है, मैं पूछने वाला भी हूं और बता भी दूंगा आपको। भारत में पाया जाने वाला एकमात्र क्या है बच्चा, गोरिल्ला या कपी कह सकते हैं, ये भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में पाया जाता है, ठीक है। मैंने भी किताबों से पढ़ा, देखा नहीं, पूर्वोत्तर के बहुत सारे राज्यों में गया हूं लेकिन मैंने देखा नहीं, सिर्फ बच्चा मुझे याद है किताबों में मैंने भी पढ़ा हुआ, ठीक है, कि भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में आपका क्या एकमात्र कपी यानी कि जो गोरिल्ला की हम लोग बात करेंगे ये पाया जाता है। तो इसका नाम क्या आपका, हुलांक गिब्बॉन, इसका नाम क्या होगा आपका, हुलांक गिब्बॉन, ठीक है ना। हाँ शिवम पांडे जी कह रहे कि न्यू बैच में चलेगा, ठीक है ना। शिवम पांडे जी आपको अपडेट कर दिया जाएगा।
चलेगा, हुलांक गिबॉन की हम लोग बात करेंगे यहाँ पर, बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका। इसे हिंदी में कहते हैं वहां पर, मुझे याद है अगर आप लोगों ने ल्यूसेंट वगैरह पढ़ी होगी या परीक्षा मंथन या अगली बुक कौन सी आती है आपकी, अरिहंत वगैरह की आती है या किरण प्रकाशन की, जो भी आप पढ़ते हो gs में, समझ लो, तो वहां पर ध्यान दीजिएगा, वहां पर क्या दिया होगा, श्वेत भ्रू गिब्बन भी दिया होगा, समझ लो, श्वेत भ्रू गिब्बन भी कई जगह नाम दिया रहता है, तो ये दोनों एक ही नाम है। चले आगे दिया गया, कौटिल्य के द्वारा अर्थशास्त्र लिखी गई थी। कौटिल्य के द्वारा जो बुक लिखी गई आपका, कौटिल्य द्वारा अर्थशास्त्र किससे संबंधित है? कौटिल्य के द्वारा जो बुक लिखी गई थी अर्थशास्त्र, ये किससे संबंधित है? तो याद रखना राजनैतिक शासन से, पॉलिटिकल रीजन से संबंधित है आपका, समझ रहे हो। चलिएगा नेक्स्ट चलेंगे हम लोग, हाँ नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, गोरिल्ला। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। पादप रोगों के लिए सबसे निम्न आपका, समझो सबसे पहले कौन सा कवक नाशक की खोज की गई थी? यानी कि आपको क्या पूछा गया, सबसे पहले जो कवक नाशक बच्चा खोजा गया था वो कौन सा था? पहला कवक नाशक जो खोजा गया था तो वो कौन सा था आपका? बोर्डेक्स मिश्रण, समझ रहे हो, बोर्डेक्स मिश्रण, बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका डी। यहां पर याद रखेगा आंसर आएगा आपका डी। सभी आप लोगों को मैं बता देता हूं, जितने बच्चे यहां पर लाइव हैं आप सभी को अपडेट करना चाहूंगा, ईपीएल के अंदर रजिस्टर्ड कीजिएगा, समझ लो ईपीएल आप लोगों के लिए रखा गया, वहां पर आपका रेगुलर एग्जाम होगा, समझो आप लोगों के लिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल प्ले स्टोर पर जाइएगा और प्ले स्टोर पर जाकर ईएडी बस समझो engineering academy dehradun का एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड कीजिएगा और डाउनलोड करने के बाद ईपीएल खेलिएगा आप लोग। ईपीएल, आईपीएल और ईपीएल में बहुत अंतर है। ये ईपीएल आपको सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, पढ़ाई के लिए बच्चा आपको प्रमोट करता है, पढ़ाई करने के लिए आप लोगों को मोटिवेट करता है, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपने दे दिया। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि शब्द मिश्रित अर्थव्यवस्था, कहा था मैंने कि भारत की अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था है और एग्जामिनर ने दोनों क्वेश्चन एक ही पेपर में पूछ लिए कि ये मिक्स इकोनॉमी होती क्या है, समझ रहे हो, ये मिक्स इकोनॉमी होती क्या है। तो मैं आपको बता देता हूं, भारत के अंदर याद रखना क्या दिया गया आपका, बोथ होगा आपका, एक्सटेंस बोथ आपका प्राइवेट एंड पब्लिक सेक्टर, निजी और सार्वजनिक दोनों क्षेत्रों की मौजूदगी, समझो निजी और सार्वजनिक दोनों क्षेत्रों की मौजूदगी, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बनेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका बन गया यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इकतालीसवां। क्वेश्चन नंबर 41 पूछता है एक सामान्य व्यक्ति के रक्त, रक्त का पीएच मान कितना होता है? एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच मान कितना होता है? आंसर दीजिएगा। आपने बताया सर कितना होता है, तो सामान्यतः कितना होना चाहिए? सात दशमलव तीन पांच से लेकर सात दशमलव चार पांच होता है। सामान्य व्यक्ति का पीएच वैल्यू का मान कितना होगा? तो यह समझ चलिएगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। प्राकृतिक प्रक्रियाओं के माध्यम में ज्यादातर वस्तुओं का उत्पादन किस प्रकार की एक गतिविधि है? मैंने आपको बताया ना, प्रोडक्शन कोई भी कॉमनली बच्चा हम लोग अगर बात करेंगे तो natural process in the activity, तो हमेशा कोई भी प्रोडक्शन, चाहे हम लोग पशुपालन की बात करें, चाहे हम लोग एग्रीकल्चर की बात करें, कोई भी बच्चे किससे होता है आपका? प्राथमिक क्षेत्र से होता है। समझो कोई भी अगर हम लोग बात करेंगे तो ज्यादातर वस्तुओं का उत्पादन प्राइमरी सेक्टर में होता है। कहां पर? पहला सेक्टर जहां पर हमारा पशुपालन से लेकर एग्रीकल्चर से लेकर अन्य कोई भी एक्टिविटी होगी वो किसमें आता है आपका? प्राइमरी सेक्टर में आता है, प्राथमिक क्षेत्र में आता है। चलेगा, नेक्स्ट चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तैंतालीसवां दिया गया कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायरस के कारण नहीं होता है? यहां ये देखिएगा, नहीं पूछा गया, होता है नहीं पूछा गया, यहां पर दिया गया which of the following disease the not are caused by virus, यानी कि वायरल डिजीज नहीं है, विषाणु जनित रोग नहीं है, समझ लो। तो विषाणु जनित रोग कौन सा नहीं होगा यहां पर? अगर मैं बात करूं कॉलेरा, कॉलेरा बच्चा आपका, हाँ हैजा बच्चा क्या होगा, ये बैक्टीरिया से होता है, ये बैक्टीरिया जनित आपका चिकन पॉक्स हो गया, वायरल हेपेटाइटिस हो गया, मिजल्स हो गया, समझ लो। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दिया गया आपका क्वेश्चन नंबर 44, क्या दिया गया? माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स शब्द किसने दिया था? ये शब्द किसके द्वारा दिए गए थे? माइक्रो इकोनॉमिक्स की बात की गई और मैक्रो इकोनॉमिक्स शब्द किसके द्वारा दिए गए थे, ऐसा अगर पूछा जाता है तो हमारा आंसर क्या आएगा? यहां पर आंसर आएगा आपका, तो बिल्कुल सही आंसर बन जाता हमारा कौन सा, ये दिए गए थे बच्चा आपका रेंजर फ्रिस के द्वारा दिए गए थे। चले आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 45, क्वेश्चन नंबर 45 आपका क्या आता है कि गांधी इरविन पैक्ट, गांधी और गांधी जी यानी कि महात्मा गांधी जी और उस समय पर तत्कालीन governor general Irwin, Lord Irwin के बीच में यहां पर क्या होता है आपका गांधी इरविन पैक्ट होता है। तो ये कौन से ईयर में हुआ था, समझो आपका, यानी कि उस समय पर आपको पता है पूर्ण स्वाधीनता की मांग की जा रही थी, समझो भारत में पूर्ण स्वाधीनता की मांग भी की जा रही थी। तो गांधी इरविन पैक्ट आपका किससे संबंधित था? उस समय पर सामुदायिक आधार पर जो सीटों का आवंटन हो रहा था, तो याद रखना पूना पैक्ट भी हुआ था उससे, उसके बाद इसके बाद पूना पैक्ट होता है, तो याद रखिएगा 1931 में गांधी इरविन पैक्ट आपका 1931 में होता है, समझ लो 1931। जहां तक मुझे याद है, आप लोगों को अगर लगता है कि गलत है कुछ और तो आप लोग आंसर क्रॉस चेक जरूर कर सकते हो। आगे दिया गया, ये बिल्कुल करंट से जुड़ा हुआ आपका, किस टेलीकॉम दिग्गज ने भारत सरकार के खिलाफ बीस हजार करोड़ रुपए की मध्यस्थता को जीता, यानी कि जो टैक्स था बच्चा बकाया उसे जीत लिया गया, ठीक है। तो ये बीस हजार करोड़ रुपए की बात करेंगे हम लोग, तो वोडाफोन, समझ लो किसने जीता बच्चा अभी आपका ये, तो वोडाफोन के द्वारा जीता गया। चलेगा क्वेश्चन नंबर 47, आज हिस्ट्री के क्वेश्चन मिल गए अच्छे खासे, हिस्ट्री के सवाल दो चार तो मिल ही गए आज। नूरजहां जिनका मूल नाम क्या था, नूरजहां, समझ लो नूरजहां का नाम आपने सुना, तो इनका मूल नाम क्या था ऐसा पूछा जाए आपसे तो आपका आंसर क्या आएगा, तो बहुत सारे बच्चों ने यहां पर क्या दिया, मेहरू निसा। तो जिन बच्चों ने मेहरू निसा नाम दिया उनका बिल्कुल सही आंसर है। सामान्य अध्ययन सभी प्रतियोगी परीक्षाएं जो आपके अपकमिंग एग्जाम है, क्योंकि देखिएगा gs का कोई सीमा नहीं है, समझो gs समंदर है, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे। अब यहां पर क्या है कि हमारे सभी सब्जेक्ट कवर हो रहे हैं, तो हमें पता चल जाता है कि मुझे अभी कौन सा सब्जेक्ट कितना और पढ़ना है। अगर टॉपिक मिल गया, अब जैसे आज आपने देखा होगा कि मुगल साम्राज्य से या मध्य जो आपका दिल्ली सल्तनत से लेकर मुगल साम्राज्य से आपको दो चार क्वेश्चन मिल गए, तो आज आपके लिए एक टारगेट तो मिल गया कि मैं ये दो चार पन्ने हैं ना, समझ ज्यादा नहीं, मुश्किल से आपके मुझे जहां तक लगता है पांच से लेकर दस पन्नों में पूरा का पूरा दिल्ली सल्तनत से लेकर आपका कहां तक, औरंगजेब तक समाप्त हो जाता है, समझ। उसके बाद आपका लेटर, जो आपका लेटर क्या आता है, मुगल साम्राज्य आता है, ठीक है। तो याद रखना, छोटी सी चीजें, ज्यादा आपको समय भी नहीं लगेगा। चेक नेक्स्ट बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर अड़तालीस की ओर। भारत में फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा सम्मान दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस वर्ष स्थापित किया गया था? क्या कहा गया आपका कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष होती है? आपने आंसर दिया, क्या आंसर दिया आपने? दादा साहब फाल्के पुरस्कार भारत में फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा सम्मान है 1969, बिल्कुल सही आंसर आएगा। नेक्स्ट चलेंगे क्वेश्चन नंबर 49 की ओर। क्वेश्चन नंबर 49 आपका अभी रिसेंटली आपने सितंबर मंथ में क्या मनाया? विश्व पर्यटन दिवस मनाया, वर्ल्ड टूरिज्म डे के रूप में मनाया। और ये आपका अभी लोक सेवा आयोग का एग्जाम हुआ था लास्ट टाइम पे उत्तराखंड के अंदर, तो वहां पर भी पूछा गया क्वेश्चन था, ठीक है। तो याद रखिएगा, तो आपका कौन सा आएगा? बिल्कुल 27 सितंबर वर्ल्ड टूरिज्म डे, समझ रहे हो आपका 27 सितंबर को मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस के रूप में मनाया जाता है। चलेगा।
नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आपका क्या आ गया, पचासवां। क्वेश्चन नंबर पचासवां दिया गया आपका, किसके नेतृत्व में सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में अमेरिका की स्वतंत्रता, अमेरिका ने स्वतंत्रता प्राप्त किया था। समझ लो। अब आप कहोगे सर ये अमेरिका की स्वतंत्रता, बोस्टन टी पार्टी की घटना, ये हमें क्यों बता रहे हैं? इसलिए बता रहा हूं क्योंकि तीन नवंबर याद है, तीन नवंबर की डेट याद है आपको? क्यों कह रहा हूं मैं बार बार तीन नवंबर? मेरा काम है आपको सही दिशा में चीजों को बताना। मैं बार बार कहता हूं सिटीजनशिप को पढ़िए, एनआरसी को पढ़िए, संशोधन को पढ़िए, यहां से क्वेश्चन मिलने वाले हैं। श्रीलंका के अंदर इलेक्शन हुए, श्रीलंका से जुड़ी हुई दो चार चीजें पढ़ लीजिएगा, समझो। मैं कह रहा हूं आपको अमेरिका के अंदर तीन नवंबर को प्रेसिडेंटल इलेक्शन है। आपसे पूछ लिया सत्रह सौ छिहत्तर में जब अमेरिका आजाद होता है तो उस समय पर वहां के प्रेसिडेंट कौन थे? तो याद रखना कौन थे बच्चे आपका, जॉर्ज वॉशिंगटन। बिल्कुल सही आंसर जॉर्ज वॉशिंगटन। जिन बच्चों ने आंसर दिया बिल्कुल राइट आंसर, चार जुलाई, बिल्कुल बहुत बढ़िया। चलेगा, तो ये थे हमारे आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा स्पीड में इंडियन आर्ट एंड कल्चर से जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के लिए मैंने आपको बताया था कि आप लोगों को कुछ तो गिफ्ट मिलेगा जो बच्चे रेगुलर क्लास में रहते हैं उन बच्चों के लिए, क्योंकि नौ बजे वाली क्लास आपकी अभी क्लोज हो गई है। उसका समझो उसकी रीजन भी यही था बच्चे, वहां पर बच्चे बहुत कम लाइव आते थे, ठीक है, बहुत ही कम थे, और साथ में पैरेलल में क्लास भी चल रही थी। तो याद रखिए अब वहां पर जो हम लोग पढ़ रहे थे उनमें से एक एक टॉपिक आपको यहां पर मैं कराता जाऊंगा, ठीक है ना, एक एक दो दो टॉपिक। तो आज इंडियन आर्ट एंड कल्चर से जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और आप भी अपने एंड से इसे रिवीजन कर सकते हो, समझ रहे हो, इंडियन आर्ट एंड कल्चर से। चलिएगा, तो चलो जल्दी आंसर देते रहेगा आप सभी लोग। जैसे दिलवाड़ा मंदिर इसका उदाहरण है, बहुत बार पढ़ा हुआ है, समझो बहुत बार पढ़ा हुआ है। हमें पूछा गया कि दिलवाड़ा मंदिर जो राजस्थान के माउंट आबू में स्थित है, तो ये कौन से धर्म से जुड़ा हुआ है? आपने कहा सर जैन वास्तुकला से। किससे जुड़ा हुआ है ये? तो जैन वास्तुकला से जुड़ा हुआ है। आगे आंसर चलेगा, नेक्स्ट चलेंगे। आप अपने एंड से भी तैयार करिएगा, मैंने आपको कहा ना मैं तो जितनी कोशिश करूंगा करूंगा, लेकिन आप भी अपने एंड से जरूर इसे पलट दीजिएगा एक एक बार। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, अजंता और एलोरा की गुफाएं जो चित्रकारी किस कला के विकास का द्योतक है? क्या कहा गया आपका? अजंता और एलोरा की गुफाएं, समझ लो जो बनाया गया था, तो यहां पर हम लोग बात करते हैं राष्ट्रकूट, समझ लो आपने बताया जो आपका कहां पर बच्चे, यहां पर हम लोग ने दिलवाड़ा मंदिर की बात करी तो जैन, जैन वास्तुकला से, अजंता एलोरा हम लोग किसकी बात करते हैं? राष्ट्रकूटों से। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। मधुबनी लोक चित्रों की एक शैली है, तो ये भारत के कौन से राज्य में लोकप्रिय है? मधुबनी जो पेंटिंग की बात करते हैं हम लोग, तो मधुबनी अपने कहां पर है? बिहार के अंदर। 101% एक या दो क्वेश्चन मिलने वाले। क्यों? क्योंकि अपने बिहार राज्य के अंदर अभी विधानसभा इलेक्शन है, समझ लो, समझो आप लोग। तो याद रखना मधुबनी के बारे में पूछ लेगा या हमें पूछ लेगा कि एक नेशनल पार्क है आपका कौन सा? वाल्मीकि नेशनल पार्क, जो क्या करता है आपका नेपाल की सीमा से लगा हुआ है। ये क्वेश्चन पूछा भी गया था, दो तीन दिए गए थे, उसमें पूछा गया था कौन सा नेशनल पार्क जो नेपाल की सीमा को टच करता है, तो वाल्मीकि, ठीक है। दूसरा आपका कौन सा बताया था मैंने, मोतिहारी से अमलेखगंज तक गैस पाइपलाइन शुरू की गई। तो बिहार से जुड़े हुए दो तीन क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर जो दिया गया आपका, क्वेश्चन नंबर मेंशन यहाँ पर, पंचतंत्र मूल रूप से किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई किसके द्वारा? विष्णु शर्मा के द्वारा। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। समझो आपका अगला क्वेश्चन दिया गया कि महाराष्ट्र में किस लोक नृत्य का संबंध है। यहां पर क्या दिया गया कि महाराष्ट्र में इनमें से किस लोक नृत्य का संबंध है। तो आपने बताया सर कौन सा होगा महाराष्ट्र में, आपको याद होगा रंगोली के बारे में पता आपको, समझ लो महाराष्ट्र में रंगोली, जैसे हम लोग बताया था ना, अलग अलग आपका पेंटिंग हो गया, जैसे उत्तराखंड के अंदर एक ऐपण करके आता आपका चित्रकारी से ऐपण हो गया, समझ लो अपने बिहार राज्य में गोदना हो गया, ठीक है, उसी तरह से रंगोली यहां पर हो गया आपका, ठीक है, साथ ही आपके गुजरात में हो गया, तो याद रखना रंगोली हो गया यहाँ पे। और क्या हो गया आपका, शिवाजी उत्सव हो गया आपका, गणेश उत्सव हो गया आपका, और मल्लखम का का है, ये भी अपने महाराष्ट्र राज्य का है। आगे समझ में चलिएगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे, बाकी चीजें भी बता रहा हूं आप लोगों को। यहां पर क्या दिया गया, प्रसिद्ध बांसुरी वादक कौन है, इनमें से प्रसिद्ध बांसुरी वादक, तो आपको बताया था मैंने, एक नाम याद रखेगा एचपी, समझ लो कौन किस क्षेत्र से जुड़े हुए ये पूछ लेगा। एचपी का मतलब हरिप्रसाद चौरसिया और पन्नालाल घोष, समझ लो ये दोनों के दोनों किससे आपके, तो ये दोनों के दोनों व्यक्तित्व जो भारत में प्रसिद्ध बांसुरी वादक है, समझ लो प्रसिद्ध बांसुरी वादक है, ठीक है ना। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर जो दिया गया आपका, मोहिनीअट्टम नृत्य भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो आपने आंसर क्या दिया कि मोहिनीअट्टम किससे जुड़ा हुआ है, बिल्कुल सही आंसर, मोहिनीअट्टम कहां से आएगा हमारा, केरल राज्य से, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे, पंडित भीमसेन जोशी किस क्षेत्र से जुड़े हुए? पंडित भीमसेन जोशी किस क्षेत्र से जुड़े हुए? आंसर देते रहेगा, सभी लोग आंसर देते रहेगा।
समझो आपका, याद रखिएगा। तो ये किससे जुड़े हुए आपका? बिल्कुल सही आंसर शास्त्रीय संगीत से। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, सत्यजीत रे का नाम अगर आपने सुना हुआ तो सत्यजीत रे बच्चा किससे? तो ये फिल्म निर्देशन से जुड़े हुए, समझो सत्यजीत रे। चलेगा, आगे दिया गया आपका क्वेश्चन कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी भारत के किस राज्य का एक लोक नृत्य है? तो आपने बताया सर कौन से राज्य का? तो कुचिपुड़ी कहां का हो गया आपका? आंध्र प्रदेश का। समझ लो कुचिपुड़ी अपने आंध्र प्रदेश का हो गया, कथकली अपने केरल का हो गया, कथक अपने उत्तर प्रदेश का हो गया। बिहू, समझ आपने सभी ने सुना होगा बिहू, समझो बिहू अपने कहां का है? तो ये अपने असम राज्य का हो गया। उसी तरह से त्योहारों की मैं बात करूं, हॉर्नबिल त्योहार बताया आपको, संगाई के बारे में बताया, चपचार कुट के बारे में बताया, नट पूजा बताया था आपको, छठ पूजा बताया बिहार के अंदर, समझ लो। तो ये सभी बताए हुए ऐसे चलेगा। नौटंकी, अब क्या आ गया? नौटंकी किस राज्य का लोक नृत्य है? नौटंकी भारत में किस राज्य का लोक नृत्य है? इसका आंसर क्या आएगा? जो क्वेश्चन आपके सामने, तो बिल्कुल सही आंसर नौटंकी कहां का होगा? तो अपने उत्तर प्रदेश का। चलेगा, अगला क्वेश्चन दिया गया कि इनमें से कौन सा लोक नृत्य जो जम्मू एंड कश्मीर से संबंधित है? तो आपने बताया सर जम्मू एंड कश्मीर से कौन सा होगा आपका? रऊप हो गया। समझो आपका रऊप लोक नृत्य अपने केंद्र शासित प्रदेश जम्मू एंड कश्मीर से। आगे बताएंगे आप लोग, यहां पर दिया गया बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कि इनमें से कौन सा डांस जो कर्नाटक राज्य से जुड़ा हुआ है। तो कर्नाटक से अगर मैं बात करूं आपका, तो याद रखिएगा हमारा कौन सा होगा? यक्षगान। बहुत ही महत्वपूर्ण, कई बार पूछा गया यक्षगान भारत के कौन से राज्य से? तो ये अपने समझो आपका कौन सा होगा? तो हमारे कर्नाटक राज्य से। नेक्स्ट बढ़ेगा अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर, आप नंबर नहीं यहाँ पे, national school of drama Bharat के कौन से शहर में? नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा। तो ये क्वेश्चन आपका ओडिशा के अंदर एग्जाम होता है। अभी वो बच्चे ने ज्वाइनिंग भी कर ली, तो मुझे बहुत सारे देखो 100 में से अगर आप कहते हो कि सर 75 पढ़े, पढ़े हुए में आए थे, समझ लो, तो इससे ज्यादा क्या चाहिए फिर? समझो आपका 75 बहुत बड़ी बात है, अगर 100 में से पढ़े हुए डायरेक्ट आपने पढ़ा और वो आपको एग्जाम में दिख रहा है, ठीक है, चलेगा। तो इसका राइट आंसर क्या बनेगा हमारा? नई दिल्ली। चले नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। बिरजू महाराज का संबंध किस लोक नृत्य से है? क्वेश्चन पूछ ले आपसे कि बिरजू महाराज का संबंध किस लोक नृत्य से है? तो बिरजू महाराज किससे बच्चा हमारे? बिल्कुल सही आंसर कथक से जुड़े हुए, समझ लो कथक से जुड़े हुए। सबका नाम पढ़ना आपको, मृणालिनी साराभाई का नाम पढ़ना है तो हेमा मालिनी का नाम भी पढ़ना है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको एक ही जगह पे दी गई, इसलिए मैं आपको वो टॉपिक करा रहा हूं जो मिसलिनियस में आपका आता रहेगा, ठीक है।
चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय संगीत में ठुमरी रूप में लोकप्रिय बनाने के लिए नहीं जाना जाता है? तो यहाँ पर अमीर खुसरो का नाम आता है, ठीक है ना। और अमीर खुसरो को भारत में तबला क्या बच्चा जो जनक भी माना जाता है, किसे? अमीर खुसरो को। चलेगा, अगला क्वेश्चन दिया गया आपका यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण कि नृत्य की शैली कहानी, समझो आपका क्या दिया गया, नृत्य की किस शैली में कहानी विशेष हमेशा महाभारत और रामायण पर जमल फोकस रहती है। यानी कि जो नृत्य ऐसा है जिस पर हमेशा से महाभारत और रामायण पर ही फोकस रहता है, ठीक है। अगर यहाँ पर जो भी पात्र होंगे आपको क्या दिखेंगे, जो भी एक्ट होगा आपका वो महाभारत और किससे होगा बच्चा हमारा, रामायण से होगा। तो यहां हम लोग बात कर रहे हैं किसके बारे में बता रहे हैं हम लोग, भरतनाट्यम के बारे में। किसके बारे में बता रहे हैं, भरतनाट्यम के बारे में यहाँ पर हम लोग बता रहे हैं। चलिएगा अगला देखिएगा, मुगल गार्डन दिल्ली के अंदर है, ठीक है। मुगल गार्डन दिल्ली के अंदर है, ये साल में एक बार खुलता है। मुगल गार्डन साल में एक बार खुलता है। तो ये कब खुलता है, मुगल गार्डन की बात करेंगे हम लोग तो प्रत्येक वर्ष ये एक बार खुलेगा। आपने बताया सर कब खुलेगा, तो मैंने आपको बताया था फरवरी और मार्च के बीच में। इस वर्ष मुझे जब तक ध्यान है कि लगभग लगभग आपका सात मार्च को नहीं सात फरवरी को खुला था और नौ दस मार्च को बंद हो गया था। तो मुगल गार्डन कहां पर है, तो ये अपने दिल्ली के अंदर है और जनता के लिए फरवरी और मार्च में फिक्स है, तभी खुलेगा, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट बनेंगे। यहां पर आपने सुना होगा नेकचंद सैनी का नाम सुना है, सभी लोगों ने सुना, दो वर्ष पहले उनकी मृत्यु हो गई। तो नेकचंद सैनी के द्वारा भारत में कौन से जगह के लिए उनका नाम जाना जाता है, तो आपने कहा चंडीगढ़ के अंदर रॉक गार्डन। अब देखिएगा एग्जामिनर दूसरी तरीके से पूछता है कि रॉक गार्डन कहां पे है। मैंने कहा आपको सबको पता है, कोई ऐसी अलग चीज नहीं है gs में। आप लोग अभी सोशल मीडिया पर कहीं ना कहीं तो नाम सुनते हैं, बस एग्जाम हॉल में सटीक तरीके से याद कब आएगा, जब हम उस चीज को रिवीजन करके जा रहे होंगे, समझ लो। तो आपका कौन सा होगा, बिल्कुल रॉक गार्डन, बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन दिया गया कि सूरज कुंड मेले का आयोजन प्रत्येक वर्ष होता है और इसमें आपका प्रत्येक वर्ष क्या किया जाता है, थीम स्टेट के तौर पर चुना जाता है। अगर मैं बात करूं तो 2019 में अपना महाराष्ट्र था, 2020 में अपना कौन सा, हिमाचल प्रदेश। तो ये कहां पर होता है, हरियाणा, यानी कि आपका कहां पर, फरीदाबाद के अंदर। थीम स्टेट के तौर पर 2019 में महाराष्ट्र और 2020 में कौन, हिमाचल प्रदेश। क्लियर हो गया, किसी को कोई डाउट तो नहीं? चलेगा नेक्स्ट बनेंगे।
अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर आपका दिया गया, जो क्वेश्चन नंबर तो नहीं है आप पे मेंशन, सरहुल त्योहार मुख्य रूप से किस राज्य में आदिवासी समुदाय के द्वारा मनाया जाता है? सरहुल त्योहार, तो सरहुल आपने बताया सर कहां पर, तो मैं आपको बता देता हूं झारखंड के अंदर। एक आता है बच्चा हमारा कौन सा, लोहसर, समझ लो लोहसर उत्सव, ठीक है ना। लोसर उत्सव बच्चा जितने भी राज्य हमारे चाइना को टच करते हैं, चीन या तिब्बत को टच करते हैं, तो वहां पर मेनली आपको लद्दाख का नाम दिख जाएगा, आपको कहां मिल जाएगा, अरुणाचल प्रदेश मिल जाएगा, सिक्किम मिल जाएगा, उत्तराखंड का पिथौरागढ़ चमोली डिस्ट्रिक्ट वाला एरिया मिल जाएगा, आपको हिमाचल प्रदेश मिल जाएगा। तो लोहसर उत्सव बच्चा किससे जुड़ा हुआ है, तो ये बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ आपका लोहसर उत्सव, ठीक है। अगर मैं तमांग की बात करूं, समझ लो तमांग उत्सव को जरूर याद रखिएगा। तमांग उत्सव आपका 2019-20 में होता है और अमेरिकी राजदूत यहां पर क्या करते हैं, विजिट करते हैं, जिसके बाद कहीं ना कहीं जो आपका डोकलाम और अन्य जो घटनाएं थी वो दोबारा से क्या हो गई थी, समझ लो। तो याद रखना यहां पर क्या हुए थे, जो अमेरिकी राजदूत भारत में, समझ वो क्या होता है आपके तमांग उत्सव में गए थे, यहां पर गए थे, ठीक। कहां पर हमारे, तो ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर मनाया जाता है, ठीक है ना, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। यहां पर क्या दिया गया, असमिया प्रसिद्ध त्योहार कौन सा है, तो यहां पर आपका क्या आएगा, रोंगाली बिहू। बिहू असम का त्योहार है, ये कई बार बताया हुआ आपको, बिहू असम का हो गया। उसके बाद मैंने आपको बताया संगाई, बताया संगाई, संगाई अपने कहां पर है, मणिपुर में। हार्नबिल बताया आप लोगों को, हॉर्नबिल कहां का है बच्चा हमारा, तो ये अपने नागालैंड का हो गया। और कौन सा होता है और आपका चपचारकुट, चपचारकुट हो गया बच्चा हमारा कहां कर, मिजोरम का। आगे क्लियर, संगाई, हॉर्नबिल और चपचारकुट क्लियर हो गया। चलेगा नेक्स्ट बनेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या दिया जाता है हमारा, किस राज्य सरकार के द्वारा प्रत्येक वर्ष तानसेन सम्मान दिया जाता है? समझ लो तानसेन सम्मान दिया जाता है। तानसेन का मकबरा ग्वालियर के अंदर यानी मध्य प्रदेश में। तो राइट आंसर क्या बनेगा हमारा, मध्य प्रदेश, बिल्कुल सही आंसर आएगा। चलेगा नेक्स्ट बनेंगे अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन जो दिया गया वह कौन सा क्षेत्र है जिसमें उस्ताद बिस्मिल्लाह खान ने खुद को प्रतिष्ठित किया? बस सिंपल सा आंसर पढ़िएगा, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान किस क्षेत्र से संबंधित है? सितार वादक, गिटार वादक, शहनाई वादक या हिंदुस्तानी क्लासिकल वोकल की बात की गई यहां पर। तो मैं बताऊंगा आप लोगों को राइट आंसर क्या बनेगा, शहनाई वादक। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान का नाम आपने कहां पर सुना है? तो शहनाई वादक, ठीक है। चलेगा आगे बढ़ेंगे। डांडिया, डांडिया कहां का हो गया बच्चा हमारा? तो डांडिया समझो कहां का है, तो हमारा कहां का हो गया बच्चा आपका डांडिया गुजरात का हो गया। गरबा कहां का है बच्चा हमारा? गुजरात का हो गया। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे।
तो यहाँ पर दिया गया हिंदुस्तानी मुखर संगीत रचना का सबसे पुराना रूप कौन सा है? तो सबसे पुराना रूप होता है हमारा कौन सा? ठुमरी। नेक्स्ट बढ़ेंगे, भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान कहां पर स्थित है? तो आपने बताया सर ये कहां पर स्थित है? बिल्कुल पुणे महाराष्ट्र के अंदर स्थित है। तो ये हमारा एक टॉपिक था जो लगभग लगभग अब आपका समाप्त हो गया, ठीक है। मैंने आपको कहा डेली आपको अभी मैं देखो इसी तरह से 50 क्वेश्चन तो मिक्स रहेंगे हमारे, उसमें आपका बायो रहेगा, उसमें आपका जनरल समझो आपका gs वाला पोर्शन सभी रहेगा, करंट अफेयर रहेगा। करंट हम लोग मॉर्निंग में पढ़ रहे हैं, यहाँ पर करंट को थोड़ा कम कर लेते हैं, ठीक है। इन 50 क्वेश्चन देखो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि 50 में आपको हर एक नई चीज मिले, और पूरी नई भी नहीं दे सकता, क्यों? क्योंकि आप डिमोटिवेट हो जाओगे। अब पूरा का पूरा नया क्वेश्चन दूंगा तो लास्ट टाइम पे आपको डिमोटिवेट नहीं करना, समझ लो। मुझे एवरेजन आपको हर पेपर में 35 से 40 के बीच में, चाहे पेपर आपका कैसा भी आए, किसी भी शिफ्ट में आप बैठो, समझ लो। अगर सिलेक्शन चाहिए हमें तो 35 से लेकर 40 मार्क्स हमें gs में लाना पड़ेगा। सभी लोग क्लास को शेयर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, और यदि आप लोगों ने ईपीएल में रजिस्टर नहीं करा है तो ईपीएल में रजिस्टर कीजिएगा। इस फेज में नहीं खेल पाए, सेकंड फेज में नहीं खेल पाए तो थर्ड फेज में, तीसरे फेज में जरूर खेलेगा। हर दिन आपको कुछ ना कुछ नया मिलेगा, ठीक है ना। तो बच्चे आज की क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग मंडे मॉर्निंग में, तब तक के लिए धन्यवाद।